लगतार प्याज के दाम आसमान चुरे हैं और ऐसे में लोग अब प्याज कम ले रहे हैं लेकिन भारत सरकार द्वारा एन्सीसीएफ संस्था द्वारा पचीस रुपय कीलो प्याज जो है वो बेचे जा रहे हैं राधानी राची में आप देख सकते हैं यहाँ पर रुपय कीलो जो प्याज है वो यहां पर बेचे जा रहे हैं लगतार प्याज के दाम जो है आसमान चुरे हैं 7-7 कीलो प्याज जो है वो बेचे जा रहे हैं और आशे में अब यहां पर 25 स्था कीलवव प्याज लेने की ह और आफ साफ देखने को मिल रहा है लगातार लोग यहां पहुँच रहे हैं और जो है 25 रूपए किलो प्याज वो ठरीद रहे हैं काफी संक्या में कितने किलो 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 किला है अब देखीे किस तरीके से यहाँ पर लोग जो है वो 2 किलो, 4 किलो, 5 किलो, 6 किलो प्याज जो है वो ले रहे हैं 50 से 60 रुपे किलो प्याज है इससे पहले 60 से 70 किलो प्याज के दर्थ है और ऐसे में अब 25 रुपय किलो राची के विभिन जगों पर जो है NCCF संस्थान द्वारा बेचे जा रहे हैं 25 रुपय किलो प्याज जो है वो बेचे जा रहे हैं आप लिए अपने लगता दो किलो लिए और चुकर प्याज काफी कॉश्टली और प्याज का ख़पद जादा है तो प्याज तुद चाहिए जी चाहिए और मैं क्रोस कर रहा था तो मिरे को लगा सस्ता है तो ले लिए और बेनेफिट तो लेना ही चाहिए सभी को बिल्कुल तो आप भीड से अंदाज लगा सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर प्याज जो है वो 25 रुपय कीलो बेचे जा रहे हैं या कौन से संस्थाम दोरा यह बेचे जा रहे हैं बारत सरकार के एंसी सेफ के संस्था है उसके दोरा 25 रुपय कीलो प्याज वितरंद किया जा रहा हम सेवा के लिए आम जनता के सेवा के लिए तो काफी हो रहा है आप तो देखी रहे हैं वह बेचे जा रहे हैं और ऐसे में कह सकते हैं कि काफी भीड जो है वो देखने को मिल रही है तस्वीरों के माध्यम से साफ देख सकते हैं किस तरीके से लोग जो है वो प्याज लेने के लिए यहाँ पर कतार लगा रहे हैं और किस तरीके से लोग प्याज यहाँ पर ले रहे हैं मुराबादी इलाका है और यहाँ पर प्याज यह 25 रुपय कीलो बेचे जा रहे हैं मह सरकार द्वारा NCCF द्वारा जो है वो 25 रुपए किलो प्याज जो है बेचे जा रहे हैं जिसके बाद ये भीड आपको देखने को मिल रही है 25 रुपए किलो प्याज लेने के लिए लोग यहां पर जुटे हैं अपने सोगी प्रशान मित्रा के साथ अंकुर सेना समचार प्लस राची